इसलिए सिविल सर्विसेज की तैयारी करना ये अपने जीवन का ये मान लो कि वो सबसे महत्वपूर्ण निर्णय है। मैं खुद जब सिविल सर्विसेज की मैंने तैयारी शुरू की थी तो उससे पहले मैं भी अपने आप को यूं बड़ा तीस मार खां समझता था, और जब मैं यहाँ आया पढ़ने के लिए, <clears throat> जैसे पढ़ने के लिए आया तो मुझे पता लगा अरे यार बहुत बड़ी डाइवर्स ऐसी नॉलेज है, या इतना बड़ा वास्ट नॉलेज है जो कि अपन को अभी तक पता नहीं था। और ये सिर्फ किससे पता लग गया कि इस तैयारी से पता लगा। अगर मैं ये तैयारी नहीं करता तो हो सकता है कि मैं गफलत के अंदर जिंदगी जी लेता और मेरी जिंदगी हो जाती है, मैं पचास साठ साल का होता और तब मैं देखता कि अरे यार मुझे तो ये भी नहीं आता, मुझे ये भी नहीं आता, मुझे ये भी नहीं आता। किसी से बात करते हैं तो समझ में नहीं आता वो किस प्रकार की बात कर रहा है। अभी तुम <clears throat> थोड़े दिनों बाद में ही अगर देखोगे तो टीवी पर अगर आकर कोई व्यक्ति विदेश नीति की बात कर रहा है तो तुम समझ पाओगे कि नहीं नहीं ये बात सही है, ये बात गलत है, ऐसे नहीं होनी चाहिए। अखबार के अंदर कोई आर्टिकल आएगा तुम्हें समझ में आएगा, अगर इकोनॉमिक्स के ऊपर कोई बात आएगी तो तुम्हें वो बात समझ में आएगी, हिस्ट्री की कोई चर्चा चलेगी तो तुम अथॉरिटी के साथ में अपनी बात कह सकते हो, ज्योग्राफी के ऊपर कोई भी अगर क्लाइमेट के से रिलेटेड किसी प्रकार की बात हुई तो तुम अपनी बात जो है वो अच्छे से कह सकते हो। तो एक एनरिच्ड लाइफ जो है वो किसके माध्यम से जी जा सकती है? वो सिविल सर्विसेज के माध्यम से जी जा सकती है। इस वजह से ये निर्णय जो है बहुत श्रेष्ठ है कि तुमने ये जो निर्णय लिया है, और ये हर आदमी नहीं ले पाता, हर आदमी इतनी हिम्मत नहीं कर पाता, हर आदमी जो है वो हमेशा अपने कॉन्फिडेंस को कमजोरी देखता है, अपने आप की उतनी रेस्पेक्ट नहीं करता, इसलिए वो छोटी मोटी चीजों से जो है वो संतुष्ट हो जाता है, कहता है जैसे जैसे करके काट लो, फिर जिंदगी जीना नहीं हुआ, फिर क्या हुआ, जिंदगी वो काटना हो गया। और अपने कम से कम ये बात तो निर्णय कर लो कि जिंदगी काटेंगे नहीं, जो भी करेंगे वो श्रेष्ठ करेंगे, जो भी काम करेंगे जीवन के अंदर वो कैसा करेंगे, श्रेष्ठ करेंगे। जीवन अपना एक है और अपन को जीवन किस तरीके से जीना है, ये श्रेष्ठ तरीके से जीना है। फिर जब तैयारी के अंदर आते हैं, जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है, इसके अंदर बहुत ज्यादा एनरिच्ड ये सिलेबस है, और ये पढ़ाई अपने आप में बहुत ज्यादा तुम्हें जो है वो इंजॉइंग लगेगी यार ये क्या क्या चीजें जो है अपन को पता लग रही है, और इसको तुम इंजॉय करना। जैसे जैसे तुम इसको एंजॉय करोगे तो वो तुम्हें और मजा देती रहेगी, और नई नई बातें तुम्हें पता लगती है, और रोज नई बात पता लगी। हमेशा ये सोचते जाओ कि आज मेरे को क्या नया पता लगा, आज मैं ये भी जान गया, आज मैं ये जान गया, आज मैं ये जान गया। और धीरे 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 तुम्हारी नॉलेज इतनी हो जाएगी कि तुम वो जो सिविल सर्वेंट बनने के लिए जितनी पर्याप्त नॉलेज की आवश्यकता होती है उससे बाहर निकल जाओगे, और उससे बाहर निकल जाओगे तो बस फिर तुम बन जाओगे, सिविल सर्वेंट बन जाओगे। और सिविल सर्वेंट बनने के बाद की जो लाइफ है वो भी बहुत श्रेष्ठ है। उसके बाद में तुम देखोगे तुम अलग अलग क्षेत्रों के अंदर काम कर रहे हो, कभी तुम्हें कोई जो है वो जिले के अंदर कोई सब डिवीजन पकड़ा दिया कि ये सब डिवीजन है, इसका संभालो, इसका इसकी सब चीजें तुम्हें संभालनी है। कभी बाढ़ आ गई तो तुम जो है बाढ़ की व्यवस्था कर रहे हो, कभी कोई यूं कोरोना जैसी कोई महामारी आ गई तो उसके अंदर तुम काम कर रहे हो, कभी तुम ये देख रहे हो कि सरकारी जो स्कीम है वो लागू हुई कि नहीं हुई, और इन सबको देखते देखते फिर कभी तुम्हारा ट्रांसफर हो गया, ट्रांसफर हो तो महिला विकास बाल विकास के अंदर चले गए, महिला बाल विकास कर रहे हो। फिर थोड़े दिनों के अंदर तुम्हें किसी संस्कृति वाले डिपार्टमेंट में डाल दिया, तुम संस्कृति का काम कर रहे हो। फिर थोड़े दिनों में तुम्हें जो कोई फॉरेस्ट के डिपार्टमेंट में डाल दिया, तुम फॉरेस्ट का काम कर रहे हो। तो एक ही व्यक्ति अपने जीवन के अंदर कितनी डाइवर्स चीजें कर सकता है, वो सारी डाइवर्सिटी, वो सारी की सारी चीजें जो है वो किसके पास में है, वो यहाँ।
और इसके अंदर जब तुम कोई काम करते हो, काम करने के बाद में अगर कोई भी व्यक्ति है जिसको तुमने कोई लाभ पहुंचाया, कोई गरीब है, कोई जो है वो पीड़ित है, उसको जैसे तुम लाभ पहुंचाओगे वो तुम्हें जब आशीष देगा ना कि साहब तुम्हारे माता पिता को बहुत बड़ी बड़ा धन्यवाद है कि तुम जैसी जो है वो संतान पैदा की है और उसने समाज के अंदर ये सब काम किए, तो तुम्हें उससे जो संतुष्टि मिलेगी मेरे ख्याल से वो कोई पैसा या कोई और दूसरी चीजें जो है वो उतनी संतुष्टि नहीं दे सकती। वो तुम्हारे डीप अपने जो तुम्हारा हृदय है उसके हृदय के गहराइयों तक वो बात छुएगी तुम्हें, और छुएगी तो तुम्हें फिर मन करेगा कि मैं काश और ऐसा कर सकूं। और इस सर्विसेज की ब्यूटी ये है कि ये तुम्हें ऐसे काम करने की और ज्यादा मौके देती रहेगी कि तुम चाहो जितना काम जो है कर सकते हो। एक सिविल सर्वेंट चाहे तो लोगों की पूरी जिंदगी को परिवर्तित कर सकता है, वो खुद की जिंदगी तो परिवर्तित करता ही है और चाहे तो सबकी जिंदगी को परिवर्तित कर सकता है। ऐसी क्षमताएं जो है वो उसके अंदर है। तो लाइफ चुननी है तो लाइफ चुननी है तो कैसे चुननी है, वो इसी प्रकार की लाइफ चुनो। फिर ये जो <clears throat> तैयारी है, जब अपन तैयारी करने लगते हैं तो इसके अंदर एक अपन को बड़ी बात ध्यान में रखनी होती है, वो ये है कि हम सिर्फ जोश में काम नहीं कर सकते। कि अभी तुम आए हो, अभी तुम जोश में हो, जोश के साथ में क्या होना चाहिए, होश, होश के साथ में काम करें, क्योंकि काम बहुत लंबा है। पेशेंस का टेस्ट टेस्ट है ये, ये इंटेलिजेंस का टेस्ट नहीं है। ये कोई आईआईटी और वो जेई के एग्जामिनेशन नहीं है जहां पर आपके इंटेलिजेंस का टेस्ट हो रहा हो, आईक्यू लेवल टेस्ट हो रहा हो, या तुम्हारा आईक्यू टेस्ट नहीं होता है। यहाँ क्या टेस्ट होता है, यहाँ होता है तुम्हारा पीक्यू, एक जो है वो चीज आती है पेशेंस कोशेंट। देखो पहले हुआ तो करता था कि भाई सफल होने के लिए व्यक्ति के अंदर क्या चीज होनी चाहिए, तो ये कहते थे कि इस व्यक्ति का आईक्यू बहुत ज्यादा होना चाहिए, जिसका आईक्यू अच्छा होगा वो उतना ही ज्यादा सफल होगा। पर उसके बाद में किसको लेकर आए, पहले आईक्यू इंटेलिजेंस कोशेंट के बारे में बात करते थे कि सबसे ज्यादा जिसका इंटेलिजेंस कोशेंट ज्यादा है वही ज्यादा सफल होगा। फिर लेके आए ईक्यू के बारे में, इमोशनल कोशेंट जो है वो अच्छा होना चाहिए। तुम अपने इमोशंस को संभाल सकते हो या नहीं संभाल सकते, तुम्हारी भावनाओं को संभाल सकते हो या नहीं संभाल सकते। और वर्तमान के अंदर ये कहा जाता है कि सफल वही व्यक्ति होता है जिसके अंदर पीक्यू होता है, पेशेंस कोशेंट। पेशेंस जो है वो है कि नहीं, धैर्य है या नहीं है। जिसमें जितना ज्यादा धैर्य होगा वो उतने ही श्रेष्ठ काम कर सकेगा। देखो टैलेंट की बात करें तो अपन जैसे एक तो होता है टी ट्वेंटी मैच, एक तो होता है ना T twenty match. T twenty match के अंदर लोग खेलते हैं और खेलते हैं, पावर हिटर होते हैं, लगातार आते हैं, छक्के चौके लगाते हैं और कब चले जाते हैं पता ही नहीं लगता। ऐसे जो टी ट्वेंटी खेलने वाले लोग हैं उनका टेस्ट की टीम में सिलेक्शन भी नहीं होता। टेस्ट मैच की जो टीम आती है उसके अंदर उनका सिलेक्शन नहीं होता। टेस्ट मैच में किसको लेकर आते हैं? पेशेंस वाले व्यक्ति को, कि आपके पास में पूरा दिन पांच दिन खेलने का पेशेंस है या नहीं है। तो आपके अंदर भी पेशेंस रखना बहुत जरूरी है कि अपन को जो है वो धीरे धीरे अपन को रोज कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट करता जाना है। एक दिन में ये इंप्रूवमेंट नहीं होगा। आज हम जिस लेवल पर हैं और जहां हमें पहुंचना है, वो जो मार्ग है उसका जो पाथ है वो बहुत लंबा है, और लंबा पाथ है तो हमको बस वहां कैसे पहुंचना पड़ेगा, धीरे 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 धीरे, रोज थोड़ी थोड़ा परिवर्तन करते जाओ, रोज थोड़ा थोड़ा जो है चेंज करते जाओ, और रोज थोड़ा थोड़ा चेंज करते जाओगे तो धीरे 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 वहां तक पहुंच जाओ।
और इसलिए पेशेंस रखना बहुत जरूरी है। जोश तो है ही भाई अपने साथ में कि भाई हम किस किस लिए काम कर रहे हैं, उसके साथ साथ में धैर्य। और तुम जीवन के उस मोड़ के ऊपर भी हो कि जब जीवन के अंदर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई चल रही हो, ऐसा नहीं है, जीवन में और गतिविधियां भी चल रही होगी, लाइफ के अंदर और भी बहुत सारी चीजें चल रही है, तो इसमें उतार चढ़ाव जो है वो भी आते रहते हैं। और उतार चढ़ाव आते हैं, इस वजह से इसके अंदर कोचिंग की आवश्यकता जो है वो बन जाती है कि सिर्फ ऐसा नहीं कि पढ़ने के लिए ही है कोचिंग की आवश्यकता, सिर्फ पढ़ने के लिए ही नहीं होती है कि भाई आपने जो है वो क्या कौन कौन से कॉन्सेप्ट हैं वो पढ़ा दिए, या आपको कोई फैक्ट रटा दिए, या फिर ऐसा कर दिया, ऐसा नहीं। क्योंकि हमारा अनुभव जो है वो ये है कि इतने टाइम के अंदर जो बच्चा होता है, जो स्टूडेंट होता है, उसके जीवन में बहुत सारी चीजें चल रही होती है और उसके जीवन में उसको सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं होती, उसके अलावा भी समस्याएं हो जाती है। और अलावा, अलावा समस्याएं तो उसके पास में गाइड करने वाला कोई ना कोई व्यक्ति होना चाहिए, कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कि उन सब चीजों से गुजरा हुआ है। कौन समझ सकता है उस बात को जो व्यक्ति उससे गुजरा हो। और springboard के अंदर जो है वो ये ऐसी टीम है जो कि ऐसे सभी परिस्थितियों से गुजरी हुई है। ये सब चीजें जो है वो हमने देखी है और देखी है लगातार हम स्टूडेंट्स के साथ में जब रहते हैं तो हम ये देखते हैं कि नॉलेज के अलावा दूसरी जो चीजें होती है वो कितनी महत्वपूर्ण होती है। कभी-कभी जीवन के अंदर जो ऐसे लो आता है व्यक्ति के, अभी तो हाई है, हाई टाइड है, फिर आएगा लो टाइड, फिर वापस जो है वो एकदम व्यक्ति डाउन होगा, उसको ये लगेगा अपने आप के ऊपर भरोसा नहीं होगा कि मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। ऐसे क्षण के अंदर उसके पास में अगर कोई व्यक्ति है और वो उसको कह सके कि नहीं नहीं तुम कर सकते हो, तुम अपनी क्षमताओं पर विश्वास रखो, अपने आप के ऊपर विश्वास रखो, जो सेलेक्ट हुए हैं उनके भी कोई सींग नहीं है। और सेलेक्ट हुए हुए लोग आएंगे और कहेंगे कि भाई हम भी तुम्हारे जैसे ही थे, ये जो डाउट तुम्हें हुए हैं ये हमें भी हुए हैं, और हम भी तुम्हें यही कहेंगे कि हमने हमारे कितने लोगों को जो है वो यहाँ से निकलते हुए देखा है, और जिन लोगों को निकलते देखा है उनको ऐसे डाउट्स हुए हैं, उनको ऐसी समस्याएं आई है, और जो इन समस्याओं में जिसने क्विट नहीं किया, जिसने जो है वो इस चीज को छोड़ा नहीं, वो उसमें बना रहा, उस संघर्षों के साथ में जो अगर डटा रहा वो तो पार निकल जाएगा, और जो क्विट कर जाता है वो उसका फिर हम कुछ नहीं कर सकते। पर तो हमारे एक और दायित्व जो बन जाता है वो बन जाता है कि भाई तुम्हारे साथ में रहें, तुम्हारे सुख में तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे दुख में तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे संघर्षों के अंदर तुम्हारे साथ हैं, कि जिस भी प्रकार की समस्या आएगी, जिस भी प्रकार की प्रॉब्लम्स आएगी, पढ़ाई से रिलेटेड, पढ़ाई से दूसरी, तो हम हल तो कर देंगे, ये नहीं है हमारे पास में ऐसी कोई जादू की छड़ी नहीं है कि जो हम चीजों को हल कर देंगे, पर हाँ ये है कि हम तुम्हारे साथ खड़े रहेंगे और तुम्हें अकेला नहीं होने देंगे कि भाई तुम अकेले हो जाओगे, ऐसा नहीं है। ये जो परिवार है ये परिवार हमेशा आपके साथ में रहेगा। और जो, और यही हमारी जो है वो जो हमारा जो अब तक हमने क्या कमाया है या फिर अब तक हमने जो क्या अर्न किया है, वो अर्न क्या किया है, नॉलेज, बाकी सब तो अलग बात है, नॉलेज तो हर व्यक्ति को अर्न कर ही सकता है, पर springboard ने अब तक जो अर्न किया है वो है स्टूडेंट्स का विश्वास। और वो स्टूडेंट का विश्वास कैसे अर्न किया है, उसके लिए हमने जो है उनके साथ में हम खड़े रहे। जब भी आवश्यकता पड़ी, जब भी स्टूडेंट को आवश्यकता हुई, किसी भी प्रकार की चीजें हुई, आप जो है वो देखोगे राजवीर सर से, अभी दिग्विजय सर आएंगे, नरेंद्र सर हैं, लक्षिता मैम है, इनसे लोग जो है वो विकास सर हैं, इनसे लोग जो है बाद में भी आकर मिलते रहते हैं।
जैसे क्लास हो गई, क्लास आने के बाद में वो आएंगे आकर जो है अपने पारिवारिक कोई समस्या बता देंगे कि सर मेरे घर में ये चल रहा है, अब इसमें मैं क्या करूं। तो अब क्या करें, उसके अंदर जो अपने अनुभव से जैसा जैसा थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है वो बताते हैं। फिर हमसे अगर नहीं हो, हम लोगों से अगर नहीं हो, हमारा अनुभव अगर कम पड़ जाए तो फिर हम dileep sir से बात करते हैं, उनका अनुभव और बड़ा है, और बड़ा है तो उनके पास सोल्यूशन भी और अच्छे सोल्यूशन जो है वो होते हैं। तो इसलिए स्टूडेंट की ये जो इतनी जर्नी है, इस जर्नी के अंदर साथ रहने का काम जो है वो कौन करता है, वो springboard करता है। और इसलिए हम ये कहते हैं कि भाई हम सिर्फ और सिर्फ भाई पढ़ाने का काम और ये जो बाकी तो करते ही हैं, वो तो करना ही पड़ेगा, उसके लिए तो हमने तुमसे फीस ली है और फीस लेंगे तो हम पढ़ाएंगे ही, परंतु उसके अतिरिक्त भी कभी जो है इस लंबे सफर के अंदर तुम अपने आप को अकेला नहीं पाओगे। और वो इसकी बहुत जरूरत, इसकी बहुत सबसे ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि मैंने कहा कि ये जो चीज है वो एक दो दिन में प्राप्त होने वाली नहीं है। ये कोई एक महीने की तैयारी नहीं है, ये दो महीने की तैयारी नहीं है, ये तैयारी बहुत लंबी है। इसके अंदर सब्जेक्ट बहुत ज्यादा है, तो एक सब्जेक्ट से काम नहीं चलेगा कि एक सब्जेक्ट मैंने पढ़ लिया और मैं उसका मास्टर हो गया और काम चल जाएगा। एक सब्जेक्ट से काम नहीं चलेगा, सब्जेक्ट बहुत ज्यादा है और उनको सबको अपन कर सकते हैं, इन सबको भी अपन कर सकते हैं। अपन अपने अनुभव का प्रयोग करेंगे, अपन अपने लोगों का प्रयोग करेंगे। फिर तुम ये देखोगे कि हमारे पास में हमारी टेस्टिंग की टीम है, वो टेस्टिंग वाली टीम जो है वो बैकग्राउंड में रहते हैं, वो सामने नहीं आते। हम लोग जो है वो तो सामने आएंगे तुम्हारे, बार बार आते रहेंगे, बार बार तुमसे पूछेंगे, कभी तुमको डांटेंगे, कभी तुमको पुचकारेंगे, सब काम करेंगे। पर एक टीम जो है वो हमें बैकग्राउंड में भी रहेगी और वो बैकग्राउंड में रहते रहते भी तुम्हारा ध्यान रखेगी कि भाई इनको किस तरीके के जो है क्वेश्चन पूछे जाने चाहिए, एग्जाम में किस तरीके का अभी पैटर्न में क्या बदलाव हुआ है, पैटर्न में क्या चीजें आ रही है, नए कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो अपने जो अपना पैटर्न है वो लगभग लगभग वैसा होना चाहिए। तो इसलिए springboard जो है वो क्या है, एक प्रकार की ये ये जर्नी के अंदर तुम्हें साथ रहने के लिए हम जो है वो हमेशा तत्पर हैं। और, और इसलिए हम कहते हैं कि भाई तुम अगर इसमें आके ज्वाइन करते हो, इसको जाकर ज्वाइन करते हो, जैसे इसमें साथ में आओगे तो फिर आगे जाओ, आगे देखते जाओगे, फिर आगे एक बार साथ में आना होता है, फिर आगे तो समय अपने आप खींच के ले जाएगा। बस उसमें यह रहना है कि भाई अपन को खुद ना छोड़ें, खुद व्यक्ति क्विट ना करे, साथ में बना रहे। कोई समस्या हो तो ऐसा नहीं है कि चुप रहेगी यार कभी समस्या बताई नहीं, समस्या है बताई, बताई तो उसका कोई ना कोई हल मिल जाएगा। और हल नहीं मिलेगा तो कम से कम ये कह देंगे कि तू अकेला संघर्ष में अकेला नहीं है, तेरे संघर्ष में हम भी साथ हैं। और साथ हैं तो फिर अगले व्यक्ति में एक बार हिम्मत आ जाती है। और हम ये जानते हैं कि व्यक्ति जो हिम्मत जैसे आ जाए, जैसे व्यक्ति के अंदर हिम्मत आ जाती है तो समस्याएं जो है वो अपने आप गायब हो जाती है। समस्याओं का अपने आप में कोई, कोई जो है वो अस्तित्व नहीं होता। जैसे अंधेरे का अपने आप में कोई अस्तित्व नहीं होता है। अस्तित्व किसका है? प्रकाश का अस्तित्व। अंधेरे का अस्तित्व नहीं है। अंधेरा नाम की चीज ही नहीं होती। चीज क्या होती है? प्रकाश। और खोजने की आवश्यकता भी प्रकाश की हुई। लाइट का आविष्कार हुआ, किसी ने अंधेरे का आविष्कार नहीं किया। लाइट का आविष्कार करने के लिए प्रयास करने पड़े, अंधेरे का आविष्कार करने के लिए प्रयास करने की आवश्यकता नहीं होती है। और वो लाइट के लिए उस, उसके साथ में खड़े रहने के लिए जो है वो springboard आपके हमेशा साथ में रहेगा। इसके अलावा तुम्हें एक और जो बात रहेगी वो है कि भाई जीवन के अंदर जब तुम ये ये प्राप्त करोगे, इस सफलता को प्राप्त करोगे, तो आगे भी जो भी टॉपर्स आएंगे वो तुम्हें बताएंगे कि उस सफलता के समय तुम अपने परिवार वालों को जब देखोगे कि भाई जैसे सफलता हुई, सफलता होते ही तुम्हारे परिवार वालों के जो उनके चेहरे पर, उनकी आंखों में, उनके अंदर जितनी जो उत्साह दिखाई देगा, उनके अंदर जिस प्रकार की वो ये उमंग दिखाई देगी, और वो जिस तरीके से उस सफलता को एंजॉय करते हैं ना, वैसा खुद व्यक्ति भी नहीं करता। सफल व्यक्ति खुद भी वैसे एंजॉय नहीं कर पाता जितना कौन करता है, परिवार वाले करते हैं। और इसलिए खुद के जीवन तो अच्छे जियो ही जियो, ये ये एक मौका है कि भाई जिसके अंदर तुम अपने परिवार वालों को एक बहुत अच्छा गिफ्ट दे सकते हो कि परिवार से हमने अब तक लिया ही लिया है, सब चीजें ली ली है, दे क्या सकते हैं, देने के लिए क्या बचा अपने पास में, तो दे क्या सकते हैं, ये सम्मान दे सकते हैं कि भाई आप जीवन जियो, बाहर निकलो, गांव के अंदर जाओ तो ऐसे सीना चौड़ा करके जाओ और वो गर्व करेंगे कि हाँ यार हमारे बच्चों ने जो है कुछ नाम किया है। और वो नाम कैसे किया, ऐसे नहीं किया है, मेहनत से किया है, दिन रात उन्होंने मेहनत की है, दिन रात अपना पसीना बहाया, तब जाकर जो है वो इस इस मुकाम को प्राप्त किया। तो इसलिए परिवार वालों को देने के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर व्यक्ति अगर अपनी पहचान बनाना चाहे, पहचान बनाना बहुत मुश्किल है। भारत के अंदर भी वर्तमान में समस्या क्या है, लोग तो हैं बहुत ज्यादा, 150 करोड़ की जनसंख्या, लगभग 140-50 करोड़ के करीब है अपन, और 150 करोड़ की जनसंख्या उसके अंदर अपन को बनानी है अपनी पहचान कि मैं कौन हूं या मैं कुछ हूं। ये पहचान कैसे बने, इसके लिए भी सिविल सर्विसेज एक आपको पहचान बनाकर दे देती है। और इससे सरल और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। कुछ किताबें कुछ साल पढ़कर, एक दो साल आपने किताबें पढ़ी, दो साल किताबें पढ़ी, दो साल किताबें पढ़ने के बाद में आप सेलेक्ट हो गए, और सेलेक्ट हुए आपकी एक अलग से पहचान जो है वो बन गई। ऐसा और कहीं पर भी पॉसिबल नहीं है। आप और किसी दूसरे प्रोफेशन में जाओगे, आप राजनीति में जाओ, आपको जो है वो चक्कर काटने पड़ेंगे, खूब चक्कर काटने पड़ेंगे। कैसे जैसे करके आदमी एमएलए बन जाए, एमएलए बन जाए पांच साल के लिए बनता है, पांच साल बाद वापस उसके फिर से चिंता है कि अब और क्या करूं वापस से। बिजनेसमैन बनता है आदमी, खूब चक्कर खाता है, कई साल परेशान होता है, तब जाकर कोई ठीक ठाक लोग पोजीशन पर पहुंच जाता है, तब लोग उसको जानने लगते हैं, वरना जानते नहीं है। और किस कौन किसको जानते हैं? सिविल सर्वेंट्स के क्या है, दो साल पढ़ाई की, किताबें ली और आराम के अपनी मर्जी से पढ़ाई की। सुबह उठना है, कब उठना है, ये की मर्जी से निर्धारित किया, कब सोना है ये मर्जी से निर्धारित किया, कौन सी किताबें पढ़नी है ये मर्जी से निर्धारित किया। और इस निर्धारण करते करते व्यक्ति जो है किसको प्राप्त कर लेता है, वो सिविल सर्विसेज में उस पहचान को प्राप्त कर लेता है। तो इसलिए भी ये जो है वो बहुत जरूरी है। और इसलिए मैं आप लोगों को फिर से एक बार जो है धन्यवाद देता हूँ या फिर आपको बधाई देता हूँ कि आपने अपने जीवन में ये निर्णय लिया है। और ये निर्णय लिया तो निश्चित रूप से इस निर्णय को जब बाद में कभी पीछे घूम के देखोगे तो अपने आप की अपनी पीठ थपथपाओगे कि यार अपन बहुत शानदार निर्णय जो है उस दिन अपन ने लिया था और आज अपने निर्णय लिया है, तो इस वजह से अपन आगे जो है वो आगे बढ़ पाए। ठीक है, तो अब <clears throat> कौन है उसके बाद?
अब और शायद कौन आएगा, तो जो भी आएंगे, मतलब हमारी एक टीम है, टीम के अंदर जो है वो बहुत सारे लोग हैं। और जैसे मैं अभी बताऊं तुम्हें किस किस के बारे में, तो, तो राजवीर सर के बारे में तो तुम जानते ही हो, राजवीर सर के बारे में तो जो आजकल सभी जानते ही हैं, और वो शुरुआत भी तुम्हारी करेंगे तो उसके बाद में तुमसे कहानियां सुनाते हुए यार ऐसी जो जर्नी चलती रहेगी। इसके अलावा जो है वो लक्षिता मैम है हमारे साथ में। लक्षिता मैम जो है वो RAS के अंदर 3 बार सिलेक्टेड है, 3 बार उन्होंने एग्जाम दिए, तीनों बार जो है उन्होंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट हुए, परंतु फिर पारिवारिक परिस्थितियां कुछ ऐसी रही कि उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तीनों ही बार जो है वो ज्वाइन नहीं किया और springboard ज्वाइन कर लिया, तो फिर ऑब्वियसली उसके बाद में और दूसरे कुछ ज्वाइन करने की जरूरत रही नहीं फिर, या फिर उनको ये लगा कि भाई ज़्यादा अपना जो लाइफ है या फिर लाइफ का ये अनुभव है, ये अनुभव स्टूडेंट्स के साथ शेयर करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसलिए, अ, लक्षिता मैम जो है वो लक्षिता मैम आएंगे। लक्षिता मैम को तुम देखोगे तो तुम ये उनकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, अंग्रेजी के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा वो <clears throat> मतलब ऐसे पकड़ है उनकी, और पहले उनकी हिंदी इतनी अच्छी नहीं थी, पर धीरे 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 उन्होंने अब हिंदी जो है वो हिंदी पे भी इतनी पकड़ बना ली है कि स्टूडेंट जब आते हैं तो स्टूडेंट ये देखते रह जाते हैं कि ये मैडम जो है वो हिंदी की है कि अंग्रेजी की है, मीडियम कौन सा है इनका, वास्तविक रूप में मीडियम कौन सा था। तो वास्तविक रूप में उनका मीडियम कौन सा था, वो इंग्लिश मीडियम था, और बाद में फिर उन्होंने हिंदी के ऊपर जो है वो करेंगे मैम है। तो इसलिए लक्षिता मैम का जो आपको और गर्ल्स स्टूडेंट्स के साथ में जो खासकर इनका जो कनेक्ट रहता है वो बहुत शानदार रहता है कि लक-, लक्षिता मैम जो है वो गर्ल्स स्टूडेंट्स को कभी भी ऐसा फील नहीं होने देती कि भाई तुम कोई अलग हो या फिर तुम अपनी समस्याएं किसको कहोगी। कई बार ऐसी कुछ समस्याएं होती है जो कि और किसको कहा जाए, तो वैसी समस्याएं जो है वो किसको कही जा सकती है। लक्षिता मैम जो है, लक्षिता मैम इसके अंदर ज्योग्राफी पढ़ाएंगे तुम्हें, और ज्योग्राफी के अंदर तुम्हें अब तक जो चीज़ें तुम्हें नहीं पता है कि ये बरसात हुई एकदम से क्यों हो गई, तो वो तुम किससे पूछ सकते हो, लक्षिता मैम से ऐसी बातें जो है वो कर सकते हो। ठीक है, आगे मैम।